नमस्कार, मैं रवि एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका अपना YouTube channel science Guru Ravi में। गाइज, आप सभी को पता है एक फरवरी से रेलवे वाले बच्चों के लिए हमने Biology का एक स्पेशल बैच स्टार्ट किया था, जिसमें हम आपको Biology के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करवा रहे थे chapter wise, human disease, vitamins, digestive system और एंडोक्राइन सिस्टम वाले चैप्टर के मैं आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कंप्लीट करवा चुका। फिलहाल अभी हम जिस चैप्टर के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कर रहे हैं उस चैप्टर का नाम है blood Circulatory system अर्थात रुधिर परिसंचरण तंत्र। तो सबसे पहले आप चैप्टर का नाम लिख लीजिए भैया, blood circulatory system, blood circulatory system अर्थात रुधिर परिसंचरण तंत्र। चौबीस क्वेश्चन मैं आपको कंप्लीट करवा चुका। आज हम शुरुआत करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 25 से। इस चैप्टर में मैं आपको बहुत सारे कॉन्सेप्ट सिखा सिखा चुका और उन कॉन्सेप्ट से संबंधित मैं आपको क्वेश्चन करवा चुका। जैसे कि हृदय की कार्य प्रणाली मैंने आपको डायग्राम की सहायता से बहुत अच्छे से समझाया था, उनसे संबंधित क्वेश्चन भी किए थे। ब्लड वेसल्स, रुधिर वाहिकाएं, जिसमें हमने आर्टरी, वेन्स, कैपिलरीज के बारे में पढ़ा था, इनसे संबंधित क्वेश्चन भी किए थे। ब्लड प्रेशर, रक्तदाब या रक्तचाप से संबंधित भी हमने क्वेश्चन किए थे। ब्लड ग्रुप से संबंधित भी हमने क्वेश्चन किए थे और कॉन्सेप्ट सीखा था। आज की क्लास में जो कॉन्सेप्ट मैं आपको सिखाने वाला हूं वो सिखाने वाला हूं पीएच मान पर आधारित। जैसे कि पीएच है क्या, क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भैया जो मानव रक्त होता है उसका पीएच मान कितना होता है, पित्तरस का पीएच मान कितना होता है, जठरस का पीएच मान कितना होता है, लार का पीएच मान कितना होता है, आपके यूरिन का, मूत्र का पीएच मान कितना होता है। इस प्रकार के प्रश्न आपसे अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इन सभी पर आधारित हम क्वेश्चन करने वाले हैं। आज की इस क्लास में आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक देखना। चलिए फिर आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने क्वेश्चन नंबर 25। देखिए भैया, ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 कहता है कि मानव रक्त के पीएच का लगभग मान क्या है। आपके ऑप्शंस है, ऑप्शन नंबर ए 7.4, ऑप्शन नंबर बी है 1 से लेकर के 3.5, ऑप्शन नंबर सी है 7.5 से लेकर के 8.5 और ऑप्शन नंबर डी है 6.8। ये क्वेश्चन आपसे आरआरबी एनटीपीसी में पूछा गया है 18/1/2017 को। सबसे पहले आपको पीएच के बारे में पता होना जरूरी है कि पीएच है क्या। पीएच, पीएच को हम पावर ऑफ हाइड्रोजन कहते हैं, पावर ऑफ हाइड्रोजन।
किसी भी विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता का पता लगाने के लिए हम पीएच स्केल का उपयोग करते हैं। मैंने आपसे क्या कहा, पीएच का मतलब होता है पावर ऑफ हाइड्रोजन। किसी भी विलयन में, कोई भी विलयन है उसमें हम हाइड्रोजन आयन की सांद्रता का पता लगाने के लिए एक पीएच स्केल का उपयोग करते हैं। किसका उपयोग करते हैं भैया? पीएच स्केल का उपयोग करते हैं। अब ये जो पीएच स्केल होता है ये कुछ इस तरीके से होता है। इस पर एक से लेकर के चौदह तक अंक होते हैं। एक से लेकर के चौदह तक अंक होता है, बीच में सात होता है। अब जैसे कि एक ही हो गया तो दो, फिर तीन, चार, पाँच, छः, ये सात हो गया। फिर आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह और ये चौदह। ऐसे एक से लेकर के चौदह तक अंक होते हैं। अगर आप किसी विलयन में इस पीएच स्केल को डुबो करके देखते हो, जैसे कि आपने ब्लड में डुबो कर देखा, तो ब्लड का जो पीएच मान है वो आता है सात पॉइंट चार के आसपास लगभग में। क्योंकि आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि भैया मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है, तो सात पॉइंट चार होता है। अगर आप आपके ब्लड में इस पीएच स्केल को डुबो करके देखते हो तो भैया ये जो मान आता है वो आता है सात पॉइंट चार, जैसे कि सात के और आठ के बीच में आएगा सात पॉइंट चार। अब होता क्या है, सात से एक की तरफ जाने पर अम्लीयता बढ़ती है, यानी कि एक से और सात के बीच में अगर मान आता है तो उस अम्ल की जो, कहने का मतलब उस विलयन की जो प्रकृति होती है वो होती है अम्लीय। उसका नेचर कैसे हो जाएगा उस विलयन का, अम्लीय हो जाएगा। और सात से चौदह के बीच में अगर मान आ रहा है तो उस विलयन की जो प्रकृति हो जाएगी, उस विलयन का जो नेचर हो जाएगा वो हो जाएगा भैया क्षारीय। वो कैसा हो जाएगा, क्षारीय हो जाएगा। तो यहाँ पर पीएच मान सात पॉइंट चार दिया गया है, तो ब्लड का पीएच मान सात पॉइंट चार है, तो इसकी प्रकृति कैसी हो गई, तो इसकी प्रकृति क्षारीय होगी। अब एक बात को ध्यान रखना है, सात से एक की तरफ जाने पर अम्लीयता बढ़ती है और सात से चौदह की तरफ जाने पर भैया क्षारीयता बढ़ती है। यानी कि एक के आसपास के जो मान है, जैसे कि एक दो तीन है, तो ये प्रबल अम्ल होगा। ये मान भैया प्रबल अम्ल होगा, यानी कि इस कोई भी विलयन है उसमें पीएच स्केल को आप डुबो करके देखते हो और उसमें एक दो तीन मान आता है, तो उसका जो नेचर होगा, उसकी जो प्रकृति होगी, वो प्रबल अम्ल होगा भैया। अगर चार पाँच छः के आसपास के मान आ रहे हैं तो भैया वो दुर्बल अम्ल होगा, वो दुर्बल अम्ल होगा। क्यों होगा? क्योंकि मैंने आपसे कहा है कि सात से एक की तरफ जाने पर अम्लीयता बढ़ती है और सात से चौदह की ओर जाने पर क्षारीयता बढ़ती है। तो क्षारीयता इधर बढ़ रही है तो चौदह के आसपास के जो मान है, चौदह के आसपास के मान है जैसे कि ग्यारह बारह तेरह चौदह, तो वो भैया प्रबल क्षार होंगे, तो भैया वो प्रबल क्षार होंगे। और आठ नौ दस के ये जो मान है ये दुर्बल क्षार होते हैं। तो ये कैसे पता लगाया कि सात से चौदह की तरफ जाने पर क्षारीयता बढ़ती है, तो चौदह के आसपास के मान प्रबल क्षार होंगे और सात के आसपास के मान दुर्बल क्षार होंगे। सात से एक की तरफ आने पर अम्लीयता बढ़ती है तो एक के आसपास के मान प्रबल अम्ल होंगे और चार पाँच छः सात के आसपास के जो मान है वो दुर्बल अम्ल होंगे। कभी कभी यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, जैसे कि आपसे पूछ लिया कि मानव रक्त का जो पीएच मान है वो सात पॉइंट चार है, तो बताइए इसकी प्रकृति कैसी होगी। अब ऑप्शन भैया प्रबल अम्ल आ गया, दुर्बल अम्ल आ गया, दुर्बल क्षार आ गया, प्रबल क्षार आ गया, तो आपको राइट आंसर क्या करके आना है, सात पॉइंट चार है तो भैया इसका राइट आंसर हो जाएगा दुर्बल क्षार होगा। तो इसकी प्रकृति कैसी हो जाएगी, दुर्बल क्षार होगी। तो किसी भी विलयन में अगर आप इस पीएच स्केल को डुबो करके देखोगे तो उससे आप उसकी प्रकृति जो नेचर होता है वो पता कर सकते हो कि वो अम्लीय है या फिर क्षारीय है। और सात पर आ गया तो समझ लेना वो उदासीन है भैया, ना तो वो अम्लीय है ना वो क्षारीय है। तो पीएच का मतलब क्या होता है, पावर ऑफ हाइड्रोजन। किसी भी विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता का पता लगाने के लिए हम पीएच स्केल का उपयोग करते हैं। इतनी बात क्लियर है? किसी को कोई प्रॉब्लम यहाँ तक बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। तो ये कॉन्सेप्ट के बारे में आपको पता होना जरूरी है। अब आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि मानव रक्त के पीएच का लगभग मान क्या है, तो भैया सात पॉइंट चार है। अब ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, जैसे कि आरआरबी एनटीपीसी में पूछा गया है अट्ठारह दस दो हज़ार सत्रह को, तो आपको पता होना जरूरी है जितने भी पीएच मान है Biology के इंपॉर्टेंट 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 पीएच मान है वो सभी आपको याद रखने हैं। जैसे वो अब आज कल सुबह जो शॉर्ट वीडियो आएगी उसमें मैं आपको जितने भी पीएच मान इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है जैसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं मैं लिखवा दूंगा। तो हर रोज़ सुबह छः बजे के आसपास हमारी शॉर्ट वीडियो आती है, उसको भी देख लेना, क्योंकि वहाँ से आपके एग्जाम में पूछी गई चीज़ें होती है, जो आपके एग्जाम में पूछी गई चीज़ें होती है वो हम बताते हैं आपको। बहुत अच्छे अच्छे टॉपिकों पर हम बात करते रहते हैं शॉर्ट वीडियो में, तो शॉर्ट वीडियो भी देख लिया करो। जैसे कि अब यह है एक से लेकर के तीन पॉइंट पाँच ही किसी का पीएच मान है, तो ये किसका पीएच मान है, तो भाई ये जठर रस का है।
अब जठर रस का जो पीएच मान होता है वो एक से लेकर के तीन पॉइंट पाँच होता है, तो इसकी प्रकृति कैसी हो जाएगी? अब एक से लेकर के तीन पॉइंट पाँच है, अब एक से लेकर के तीन पॉइंट पाँच यहाँ तक आ रहा है, तो भाई इसकी प्रकृति प्रबल अम्ल हो जाएगी। तो ये प्रबल अम्ल है, तो इसकी प्रकृति कैसी हो जाएगी? प्रबल अम्ल है। इसका नेचर कैसा है? प्रबल अम्ल है। सात पॉइंट पाँच से लेकर के आठ पॉइंट पाँच ये किसका पीएच मान होता है? ये होता है भैया आपके पित्तरस का, बाइल जूस का। तो बाइल जूस का पीएच मान आपसे पूछा जा सकता है। अब बताइए इसकी प्रकृति सात पॉइंट पाँच से लेकर के आठ पॉइंट पाँच है, तो भैया सात पॉइंट पाँच से लेकर के आठ पॉइंट पाँच है, तो भैया इसकी प्रकृति कैसी होगी? इसका नेचर कैसा होगा? दुर्बल क्षार होगा। छः पॉइंट आठ आपका जो मूत्र होता है उस मूत्र का पीएच मान होता है छः पॉइंट आठ, सही है क्या? छः पॉइंट आठ होता है क्या मूत्र का पीएच मान? हम्म? नहीं, लार का होता है भैया, लार का, लार का जो पीएच मान होता है वो होता है छः पॉइंट आठ, और छः पॉइंट आठ है तो यहाँ पे आएगा भैया, तो उसका मतलब इसकी प्रकृति कैसी हो जाएगी? इसकी प्रकृति हो जाएगी दुर्बल अम्ल। किसकी? लार की। और बाइल जूस की सात पॉइंट पाँच से लेकर के आठ पॉइंट पाँच है तो दुर्बल क्षार। तो यहाँ से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए, तो याद कर लेना। अब इस कॉन्सेप्ट से संबंधित तीन चार क्वेश्चन और पूछे गए हैं, सिंपल सिंपल आसान आसान क्वेश्चन है जिनको मैं आपको बता देता हूँ। फिर आज की क्लास में हम एक दो क्वेश्चन ऐसे भी करने वाले हैं जो बहुत अच्छे क्वेश्चन है, तो इसलिए वीडियो को एंड तक देखना है, क्योंकि इनसे संबंधित मैं आपको क्वेश्चन करवाने के बाद में दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर वो दोनों ही चीज़ें आपको समझ में आ जाती है, यानी कि उन दो क्वेश्चनों में मैं आपको जो चीज़ें सिखाने वाला हूँ, अगर वो चीज़ें आपको समझ में आ जाती है तो बहुत अच्छी बात है भैया आपके लिए, क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना रहती है। इसलिए भैया वीडियो को लास्ट तक देखना। तो अगर ये क्वेश्चन समझ में आ गया है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर छब्बीस की ओर। चले भैया, ओके। देखिए भैया, ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने क्वेश्चन नंबर छब्बीस। क्वेश्चन नंबर छब्बीस कहता है कि सामान्य स्वास्थ्य के लिए रक्त में पीएच की सीमा कितनी होनी चाहिए। आपके ऑप्शंस है, ऑप्शन नंबर ए छः पॉइंट पैंतीस से लेकर के छः पॉइंट पैंतालीस, ऑप्शन नंबर बी है पाँच पॉइंट पैंतीस से लेकर के पाँच पॉइंट पैंतालीस, ऑप्शन नंबर सी है सात पॉइंट पैंतीस से लेकर के सात पॉइंट पैंतालीस, ऑप्शन नंबर डी है आठ पॉइंट पैंतीस से लेकर के आठ पॉइंट पैंतालीस। ये क्वेश्चन आपसे आरआरबी एनटीपीसी में पूछा गया है पाँच चार दो हज़ार सोलह को। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? भैया इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी सात पॉइंट पैंतीस से लेकर के सात पॉइंट पैंतालीस। इस क्वेश्चन को मैंने क्यों करवाया है? इसलिए करवाया है कि आपको एग्जैक्ट वैल्यू पता होना ज़रूरी है, यानी कि एग्जैक्ट वैल्यू तो नहीं कह सकता, लेकिन लगभग के जो आसपास के मान है वो तो आपको पता होना ज़रूरी है। जैसे कि अभी मैंने आपसे कहा कि आपके रक्त में जो पीएच है वो कितना होना ज़रूरी है, वो सात पॉइंट चार होता है लगभग में।
और लगभग में सात पॉइंट चार होता है, तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिए हुए हैं, जैसे कि छः पॉइंट पैंतीस से लेकर के छः पॉइंट पैंतालीस, पाँच पॉइंट पैंतीस से लेकर के पाँच पॉइंट पैंतालीस, तो ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। आठ पॉइंट पैंतीस से लेकर के आठ पॉइंट पैंतालीस, ये भी नहीं हो सकता। आंसर क्या होगा? सात पॉइंट पैंतीस से लेकर के सात पॉइंट पैंतालीस। तो इस तरीके से भी ऑप्शन आ सकते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना है कि सात पॉइंट चार तो ऑप्शन में है ही नहीं है, राइट आंसर क्या करके आए। हाँ, हो सकता है सौ में से अस्सी परसेंट ये बात ना सोचे जो मैं कह रहा हूँ, लेकिन एक टीचर्स का, एक टीचर का फर्ज होता है कि छोटी-छोटी चीज़ें जहाँ से क्वेश्चन छूटने की संभावना ना के बराबर रहे, वो चीज़ें भी उसको बताना ज़रूरी होता है, चाहे क्वेश्चन छूटे या ना छूटे। बारीकी पर ध्यान देना हमारा फर्ज बनता है भैया। अब इसकी प्रकृति क्या हो जाएगी भाई, इसकी नेचर क्या है, इसका प्रकृति क्या है? तो मैंने आपको बताया था सात पॉइंट चार है तो दुर्बल क्षारीय। क्यों? क्योंकि सात से चौदह की तरफ जाने पर क्या बढ़ती है? क्षारीयता बढ़ती है। तो सात के आसपास के मान दुर्बल क्षारीय होंगे और चौदह के आसपास के मान प्रबल क्षारीय होंगे। इतनी बात क्लियर है। मूत्र का पीएच मान भी याद कर लीजिए, छह होता है, छह तो इसकी प्रकृति क्या हो जाएगी? दुर्बल अम्लीय, क्योंकि सात से एक की तरफ जाने पर अम्लीयता बढ़ती है। तो एक के आसपास के मान प्रबल अम्ल होंगे और सात के आसपास के मान जैसे कि छः, पाँच है, साढ़े चार है, साढ़े छः है, वो दुर्बल अम्लीय होंगे। तो किसी को कोई प्रॉब्लम यहाँ तक? ये क्वेश्चन आपसे आरआरबी एनटीपीसी में पूछा गया है पाँच चार दो हज़ार सोलह को। आशा करता हूँ बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की ओर। चले भैया, ओके। देखिए भैया, ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। अच्छा क्वेश्चन है, मानव शरीर का पीएच स्तर होता है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। आपके ऑप्शंस है, ऑप्शन नंबर ए सात पॉइंट जीरो से लेकर के सात पॉइंट आठ, ऑप्शन नंबर बी है छः पॉइंट जीरो से लेकर के छः पॉइंट आठ, ऑप्शन नंबर सी है छः पॉइंट जीरो से लेकर के सात पॉइंट जीरो तक यानी कि छः से सात, ऑप्शन नंबर डी है सात पॉइंट जीरो से लेकर के आठ पॉइंट छः। और ये क्वेश्चन आप देख सकते हो आरआरबी एएलपी टेक्नीशियन में पूछा गया है बीस आठ दो हज़ार अट्ठारह को। अच्छा क्वेश्चन है, बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सात पॉइंट जीरो से लेकर के सात पॉइंट आठ, सात पॉइंट जीरो से लेकर के सात पॉइंट आठ इसका राइट आंसर होगा।
याद करना है। आरआरबी एएलपी टेक्नीशियन में पूछा गया है, अभी 2018 में ही पूछा गया है, तो आगे आने वाली जो रेलवे की एग्जाम है उनमें भी ये क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है। कल के शॉर्ट वीडियो देख लेना, जितने भी पीएच मान से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सभी पीएच मान मैं आपको लिखवा दूंगा भैया। इतनी बात क्लियर है, किसी को कोई प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। ठीक है भैया, क्वेश्चन नंबर 27 कंप्लीट हो गया, क्वेश्चन नंबर 28 की बात करते हैं। चले आगे, ओके। देखिए भैया, ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने क्वेश्चन नंबर 28। अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 28 कहता है कि मानव शरीर की पीएच रेंज कितनी होती है। अब ऑप्शन भैया आपको ऐसे दे गए, अब आपको ऑप्शन ऐसे दे दिए। मैंने आपको बताया था कि मानव शरीर का जो पीएच मान होता है वो 7 से लेकर के 7.8 तक होता है, ये बताया था। अब ऑप्शन देखिए भैया, क्या 8.35 से लेकर के 9.45 आंसर होगा क्या? नहीं होगा। क्या 2.35 से लेकर के 4.45 आंसर होगा क्या? नहीं होगा। क्या 5.35 से लेकर के 6.45 आंसर होगा क्या? नहीं होगा। अरे भाई 7.35 से लेकर के 7.45 ऑप्शन में होगा, क्योंकि ये 7 से लेकर के 7.8 के बीच आ रहा है, यही हमारा राइट आंसर होगा। और ये क्वेश्चन आप देख सकते हो 2021 में पूछा गया है 4/1 को आरआरबी एनटीपीसी में। अब ये चार क्वेश्चन तो मैंने पीएच से संबंधित करवा दिए, अब दो क्वेश्चन और करवाने वाला हूँ। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, जो मैंने आपको पिछला पढ़ाया है उसी ही में से ही ये क्वेश्चन पूछेंगे, यानी कि उसी में से ही मैं आपसे क्वेश्चन पूछने वाला हूँ। क्वेश्चन नंबर 28 है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्वेश्चन नंबर 29 यानी कि 29 की ओर चलते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना बहुत ज़्यादा है। चले भैया, ओके। देखिए भैया, ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने क्वेश्चन नंबर 29। स्तंभों को सम्मिलित कीजिए, दो स्तंभ दिए गए हैं, एक समूह एक, एक समूह सेकंड। समूह एक में एक है हृदय, दूसरा है धमनी, तीसरा है सिराई। समूह सेकंड में ए ऑप्शन में दिया हुआ है पंप की तरह कार्य करने वाला अंग, ऑप्शन नंबर बी है ऑक्सीजन रहित रक्त का संचरण करती है, ऑप्शन नंबर सी है ऑक्सीजन युक्त रक्त का संचरण करती है। और ये क्वेश्चन आपसे आरआरबी ग्रुप डी में पूछा गया है 22/9/2022 को। नीचे ऑप्शन दिए हुए हैं लेकिन जगह कम थी, हम आपको ऑप्शन नहीं दे रहे हैं, आपको तो सम्मिलित करना है। तो आपको हृदय के बारे में पता होना जरूरी है कि आपके हृदय का क्या काम है, धमनियों के बारे में पता होना जरूरी है कि धमनियों का क्या काम है, और शिराओं के बारे में पता होना जरूरी है कि शिराओं का क्या काम है। अगर आपने blood Circulatory system वाला चैप्टर नहीं पढ़ा है तो मैं आपसे फिर कहता हूं, आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। मैंने आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया है वहाँ पर, धमनियों के बारे में, शिराओं के बारे में, हृदय के बारे में, ब्लड के बारे में, ब्लड प्रेशर के बारे में आप बहुत अच्छे से पढ़ाया है, बहुत अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ। आप सभी को पता है आपका जो हार्ट होता है, आपका जो हृदय होता है, वो एक पंपिंग ऑर्गन है, वो ब्लड को पंप करने का काम करता है।
वो आपको, वो आपके ब्लड को पंप करने का काम करता है। तो अब एक का राइट आंसर क्या होगा, यानी कि एक को आप किससे मिलाओगे, एक को आप हृदय को ए से मिलाओगे, क्योंकि पंप की तरह कार्य करने वाला अंग है। अब ये क्या होता है पंपिंग, पंप की तरह कैसे कार्य करता है? देखिए, आपके शरीर के अंगों से अशुद्ध रक्त ब्लड वेसल्स की सहायता से आपके हृदय तक जाता है और हृदय से फिर ये अशुद्ध रक्त आपके फेफड़ों के पास जाता है। फेफड़ों में ये अशुद्ध रक्त शुद्ध रक्त में कन्वर्ट होता है। फिर फेफड़ों से ये जो शुद्ध रक्त है ये वापस आपके हृदय तक जाता है और हृदय से शुद्ध रक्त फिर आपके शरीर के अंगों तक जाता है। तो ये सारी जो प्रोसेस है यही ब्लड को पंप करना कहलाता है। तो ये हृदय का कार्य होता है। पहले आपके शरीर के अंगों से अशुद्ध रक्त आपके हृदय के पास आया, फिर अशुद्ध रक्त को आपके हृदय ने आपके फेफड़ों के पास भेजा, फेफड़ों ने इस अशुद्ध रक्त को शुद्ध रक्त में कन्वर्ट किया और इस शुद्ध रक्त को वापस आपके हृदय तक भेजा, आपके हृदय तक गया और आपके हृदय ने फिर इस शुद्ध रक्त को आपके शरीर के अंगों तक भेजा। सारी प्रोसेस ये लगातार चलता रहता है आपके शरीर में। ये कार्य ही ब्लड को पंप करना होता है। देखा होगा आपका हृदय दिन भर धक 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 इस तरीके से। आपका जो हृदय होता है वो एक मस्कुलर ऑर्गन है, मांसपेशियों का बना हुआ एक अंग है और मांसपेशियों में एक प्रॉपर्टी पाई जाती है, इसमें कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की प्रोसेस लगातार होती रहती है। ये सिकुड़ता रहता है और फैलता रहता है, जिससे हृदय के चैम्बरों में ब्लड आता रहता है और जाता रहता है और ये सारी प्रोसेस चलती रहती है और इसे ही हृदय ब्लड को पंपिंग करना कहलाता है या ब्लड को पंप करना कहलाता है। तो आपका हृदय जो होता है वो पंप की तरह कार्य करने वाला एक ऑर्गन है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और मैंने आपको चैप्टर में बहुत अच्छे से पढ़ाया है। धमनियों में मैंने आपसे कहा था कि इसमें प्योर ब्लड बहता है। धमनियों में कौन सा रक्त बहता है? प्योर ब्लड बहता है, यानी कि शुद्ध रक्त बहता है। और शुद्ध रक्त ऐसा रक्त होता है जिसमें ऑक्सीजन गैस की मात्रा ज़्यादा हो और कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा कम हो, यानी कि ऑक्सीजन युक्त रुधिर बहता है किसमें? धमनियों में। तो ऑक्सीजन युक्त रुधिर रक्त का संचरण करती है कौन? धमनियां। तो भैया आप इस धमनियों को ऑप्शन नंबर सी से मिला सकते हो। सिराओं के बारे में मैंने कहा था कि सिराओं में इम्प्योर ब्लड बहता है, इम्प्योर ब्लड बहता है, यानी कि अशुद्ध रक्त बहता है। अशुद्ध रक्त ऐसा रक्त होता है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा ज़्यादा हो और ऑक्सीजन गैस की मात्रा कम हो।
तो ये कह रहा है कि ऑक्सीजन रहित रक्त का संचरण करता है। अरे भाई इम्प्योर ब्लड में ऑक्सीजन बहुत कम मात्रा में पाया जाता है, या आप कह सकते हो कि ऑक्सीजन पाया ही नहीं जाता है। इसे रक्त का संचरण कौन करती है? आपकी सिराएं करती है। तो आपको सी को मिलाना पड़ेगा बी से। और ये क्वेश्चन आपसे आरआरबी ग्रुप डी में पूछा गया है। अब आपको हृदय के बारे में, धमनी के बारे में और शिराओं के बारे में पता होना जरूरी है, जैसे कि सबसे बड़ा शिरा कौन सा है, सबसे बड़ा, सबसे बड़ी धमनी कौन सी है, पल्मोनरी आर्टरी क्या होती है, पल्मोनरी वेंस क्या होती है। यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं भैया। तो क्वेश्चन नंबर उनतीस आपको समझ में आया? ओके, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीस की ओर। चले भैया, ओके। देखिए भैया, ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने क्वेश्चन नंबर तीस, जो कि आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर तीस कहता है कि मानव जैसे कुछ जीवों के हृदयों में ऑक्सीजन रहित रक्त को ऑक्सीजन युक्त रक्त से पृथक क्यों रखा जाता है? कुल मिलाकर बात यह है, अगर मैं सिंपल तरीके से कहूं तो ये कह रहा है कि मानव जैसे कुछ जीवों के हृदय में जो प्योर ब्लड है, यानी कि जो इम्प्योर ब्लड है, उसको प्योर ब्लड से अलग क्यों रखा जाता है। सिंपल सी भाषा में आपके शरीर में शुद्ध रक्त और अशुद्ध रक्त को अलग-अलग क्यों रखा जाता है, रीजन क्या है उसका, ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। आपके ऑप्शंस है, ऑप्शन नंबर ए पेशियों में वृद्धि और उसके कामकाज में मदद करने के लिए, ऑप्शन नंबर बी है फेफड़ों में रक्त का ऑक्सीजनीकरण करने के लिए, ऑप्शन नंबर सी है एक बड़े शरीर वाले जीव को ऑक्सीजन प्रदान करने के लिए, और ऑप्शन नंबर डी है शरीर के तापमान को स्थिर बनाए रखने में मदद करने के लिए। और ये क्वेश्चन आपसे आरआरबी ग्रुप डी में पूछा गया है चौदह नौ दो हजार बाईस को। प्योर ब्लड शुद्ध रक्त ऐसा रक्त होता है जिसमें ऑक्सीजन गैस की मात्रा ज्यादा और कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा कम हो, यानी कि ऑक्सीजन युक्त रुधिर या ऑक्सीजन युक्त रक्त। इम्प्योर ब्लड अशुद्ध रक्त ऐसा रक्त होता है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा ज्यादा हो और ऑक्सीजन गैस की मात्रा कम हो, यानी कि ऑक्सीजन रहित रुधिर या ऑक्सीजन रहित रक्त ऐसा रक्त जिसमें ऑक्सीजन गैस की मात्रा बहुत कम हो और कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा ज्यादा हो, वो होता है इम्प्योर ब्लड अशुद्ध रक्त। अब आपको समझ में आ गया होगा कि ऑक्सीजन रहित रुधिर क्या है और ऑक्सीजन युक्त रुधिर क्या है। रहित, ऑक्सीजन रहित रक्त का मतलब है कि इसमें ऑक्सीजन नहीं है। अब ऑक्सीजन नहीं है तो ऐसे ब्लड जिसमें ऑक्सीजन नहीं है वो अशुद्ध रक्त होता है। यहाँ पे कह रहा है ऑक्सीजन युक्त रक्त, यानी कि इसमें ऑक्सीजन है तो ऐसा ब्लड जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा होती है वो होता है शुद्ध रक्त। अब समझिए, मानव जैसे कुछ जीवों के हृदय में ऑक्सीजन रहित रक्त को ऑक्सीजन युक्त रक्त से पृथक क्यों रखा जाता है? ताकि भैया हमारे शरीर का जो टेम्परेचर होता है, शरीर का जो तापमान होता है, उसको स्थिर बनाए रखने के लिए।
इसलिए अलग अलग रखा जाता है भैया अशुद्ध रक्त को और शुद्ध रक्त को। ये क्वेश्चन आपसे आरआरबी ग्रुप डी में पूछा गया है चौदह नौ दो हजार बाईस को। आज यहीं तक रखते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपने पिछली क्लासें नहीं देखी है तो जाकर पिछली क्लासें देख लीजिए, आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। गाइज मेरा नाम रवि है, मैं सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए Biology पढ़ाता हूँ। जो कंटेंट आपको पेड कोर्स में उपलब्ध नहीं होता है उससे अच्छा कंटेंट देने की कोशिश करता हूँ। आपको हमारे साथ जुड़ने के लिए एक रुपये देने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि आपके पास हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुँच सके। मैंने Biology के बहुत सारे चैप्टर करवा रखे हैं, बहुत सारे चैप्टर के एमसीक्यू क्वेश्चन करवा रखे हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो चैनल पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। इस बैच में भी मैंने चार चैप्टर आपको करवा चुका, जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में बताया है। अगर आपने वो चार, चार चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो वो भैया इस बैच का प्लेलिस्ट का जो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वहाँ से जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। एक महत्वपूर्ण सूचना है, हर रोज़ मैं कम्युनिटी पोस्ट में सुबह छः बजे और शाम छः बजे दो क्वेश्चन डालता हूँ। सुबह छः बजे Biology के क्वेश्चन डालता हूँ, शाम छः बजे फिजिक्स के क्वेश्चन डालता हूँ, जिसका आंसर हर रोज़ दो पाँच हज़ार स्टूडेंट देते हैं। ये वो क्वेश्चन होता है जो या तो आपसे आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में पहले पूछा गया होता है या आगे पूछे जाने की संभावना रहती है। अगर आप हर रोज़ इन क्वेश्चनों का आंसर देते हैं तो Biology के बेहतरीन और अच्छे क्वेश्चनों पर आपकी पकड़ बनी रहेगी, जिससे आपको आपके एग्जाम हॉल में फ़ायदा मिलने वाला है। इसलिए हर रोज़ इन क्वेश्चनों का आंसर दीजिए और अपने आप को पहचानिए कि आप कितने गहराई में हो और कितने ऊपर हो। अगर हर रोज़ आप क्वेश्चन का आंसर देते हैं और सभी क्वेश्चनों के आंसर अगर आप सही दे रहे हैं तो उसका मतलब ये है कि आप कहीं ना कहीं अच्छी स्थिति में हैं। और अगर आप हर रोज़ क्वेश्चनों का आंसर देते हैं और फिफ्टी फिफ्टी आपको लग रहा है कि मेरे फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन सही है, फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन गलत है, तो उसका मतलब यह है कि आप अभी भी गहराई में हो, आपको ऊपर आने की आवश्यकता है और उसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा और पढ़ाई करने के लिए आपको टाइम देना पड़ता है। टाइम दीजिए, आपकी अपने आप पढ़ाई हो जाएगी। ठीक है भैया, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए Biology पढ़ाता हूँ। आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हो, और ये ऐसा नहीं है कि रेलवे वाले बच्चों के लिए ही है सिर्फ ये बैच, आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हो सभी परीक्षा के लिए बैच उपयोगी है, क्योंकि इसमें जो आपको मैं कंटेंट उपलब्ध कराता हूँ, बहुत सारी चीज़ें उपलब्ध कराता हूँ, वो सभी परीक्षाओं के लिए उपयोगी होती है। ओके, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राम राम।